जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः। गुरुः साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी प्रातः स्मरणी परम पूजनी गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर आरंभ करते हैं। वास्तुशास्त्री कैसा हो, वास्तुशास्त्री के लक्षण क्या होते हैं, गुण क्या होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, उसको वास्तुशास्त्र के सभी ग्रंथों में बताया गया है। चाहे विश्वकर्म प्रकाश हो, राजवल्लभ हो, मनुष्यालय चंद्रिका हो, सम्रांगण सूत्रधार हो, सभी ग्रंथों में सबसे पहले वास्तुशास्त्री के लक्षणों का, गुणों का वर्णन किया गया है कि वास्तुशास्त्री जो है वो किन गुणों से युक्त होता है। तो कहा कि सर्वशास्त्र विहित, ये जो मनुष्यालय चंद्रिका ग्रंथ है उसके पहले अध्याय के बारहवें श्लोक में बताया कि वास्तुशास्त्री कैसा हो, तो कहा सर्वशास्त्र विहित, उसको सभी शास्त्रों का ज्ञान हो। फिर प्रैक्टिकल के लिए कहा क्रियापटु, वो कार्य करने में एक्सपर्ट हो, कुशल हो। तो पहले कहा कि थ्योरेटिकल नॉलेज उसको पूरा पूरा हो, शास्त्रों के बारे में जानकारी हो, जो भी वास्तुशास्त्र से संबंधित विधाएं हैं उसका शास्त्रीय ज्ञान हो, उसको थ्योरी उसकी क्लियर हो। और फिर कहा क्रियापटु, कि कार्य करने में कुशल हो, निपुण हो। फिर मन के लिए कहा सर्वदा वहित मानसः शुचि, उसका जो मन है वो शांत हो, स्थिर हो, प्रसन्न हो, धार्मिक हो, स्वधर्म का आचरण करने वाला हो। फिर कहा विगत मत्सर आदि को, मत्सर आदि जो सात दोष हैं, उसमें लोभ है, लालच है, दूसरे की बुराई करना है इत्यादि जो दोष बताए गए हैं, मत्सर आदि सात दोष, उनसे वो मुक्त हो, वो दोष उसमें ना हो। यह सच स्थपति रस्तु सत्यवाक, और वो सत्य वचन बोलने वाला हो, सच बोलने वाला हो। इस प्रकार के जो गुणों से युक्त होगा उसको स्थपति कहा जाएगा। तो जब भी कभी वास्तुशास्त्री का अपन लक्षण को, गुण को देखने का प्रयास करते हैं तो वो किन गुणों से युक्त हो, तो कहा शास्त्रों का ज्ञान हो, थ्योरेटिकल नॉलेज हो, कार्य करने में कुशल हो, मन उसका शांत हो, स्थिर हो, और जो दोष होते हैं उससे वो रहित हो, लोभी, लालची इत्यादि, बुराई करने वाला इत्यादि दोष उसमें ना हो, और सच वचन बोलने वाला हो। तो इस प्रकार के गुणों से युक्त होता है उसको स्थपति कहा गया है। अभी इतने कह के वाणी को विराम देते हैं। अन्य ग्रंथों के आधार पर भी अपन क्रमशः स्थपति के, वास्तुशास्त्री के लक्षणों को देखने का प्रयास करेंगे। जय गुरुदेव जय गुरुदेव।